स्वागत है आप सभी का Rasu ki Rasoi में। तो ना ये मैक्रोनी है ना पास्ता, ये है chawal ke aate ka nashta। अगर आपने ये एक बार खा लिया ना तो आप मैक्रोनी पास्ता खाना भूल ही जाएंगे। इसका टेस्ट खाने में बिल्कुल मैक्रोनी पास्ता की तरह ही आता है। तो चलिए बनाना करते हैं स्टार्ट बिना देरी किए हुए। तो लिया है दो कटोरी चावल का आटा। आपके पास आटा नहीं है तो आप यही रखे हुए चावल को मिक्सी में पीस लीजिए, इसे छान लीजिए तो उसका आटा निकल आएगा। अब लिया है गर्म पानी, आपको गुनगुना गर्म पानी ही ले लेना है, इसे ठंडे पानी से नहीं गूंथना है। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएंगे और इसका आटा गूंथ लेंगे। इसका ना ज़्यादा आटा टाइट गूंथना है ना ज़्यादा सॉफ्ट, आपको मीडियम आटा लगा लेना है। तो देखिए आटा लग चुका है। आप इसे कोई भी आकार में बना लीजिए, आपको जैसी इजी लगे जैसी पसंद हो तो वो आकार दे के आप इसका नाश्ता बना लीजिए। ये देखिए हमने हाथों से इसे प्रेस किया और उंगली से इसे दबा दिया, तो इस प्रकार के हमने बना लिया। आप कोई भी शेप में बना सकते हैं। हमने इसे डोनट वाला शेप दिया है। और आपके हाथ में ये चिपके ना आटा लेने में, तो आप थोड़ा सा हाथों में तेल लगा लीजिए, फिर बिल्कुल नहीं चिपकेगा, आराम से आपकी बॉल से सारी बनती जाएंगी। देखिए कितने आराम से बनती जा रही हैं। तो लीजिए हमने यहाँ पे सारे बॉल्स को बना लिया है। आपको ज़्यादा मोटा नहीं रखना है, आपको मीडियम साइज की इसकी लोई लेना है, मीडियम ही बनाना है आपको। अब लेंगे छेद वाली छन्नी। आप इसे तेल लगा के अच्छे से ग्रीस कर दीजिए, क्योंकि हमें ये उबालना नहीं है, ना पकाना है, ना तेल में तलना है, ये करना है स्टीम। तो आप इसमें अच्छे से तेल लगा दीजिए, फिर रख दीजिए सारी अपनी बॉल्स को। आप इसमें ऊपर नीचे दो लेयर में लगा सकते हैं या तीन लेयर में रख सकते हैं, ये आराम से ही पक जाएंगे, स्टीम हो जाएंगी। ये मत सोचिए कि एक ही लेयर में लगाएंगे दोबारा स्टीम करेंगे, नहीं, आपको ऐसा नहीं करना है, एक बार में ही सारी बॉल्स इसमें रख देनी है। ये कर लिया था गर्म पानी भगोने में, भगोने में तीन गिलास पानी डाला था और इसे गर्म कर लिया था। अब इसे रख देंगे दस मिनट के लिए स्टीम करने के लिए। जब तक लेते हैं कुछ सब्जियां इसमें ऐड करने के लिए। लिए टमाटर, गाजर को ग्रेट कर लिया था, आपको काटना नहीं है, ग्रेट कर लेना है ग्रेटर से। लिए हरी पत्ती, प्याज, प्याज आपको ज़्यादा सी ही लेनी है, और एक शिमला मिर्च, अदरक, हरी मिर्च। जब तक ये दस मिनट में स्टीम हो गए हैं। तो ये देखिए अंदर से पूरे पक चुके हैं। आपको देखने में लग रहे हैं ना मैक्रोनी जैसे, उसका शेप अलग है पर लगते बिल्कुल मैक्रोनी जैसे ही हैं। ये देखिए आराम से अंदर से पक चुके हैं। अगर ये कच्चे होते ना तो इसमें आटा निकल के आ जाता फॉग में। देखिए तोड़ के भी आपको दिखाते हैं।
तो बस ये अंदर से पक चुके हैं। तो अब रखते हैं, कढ़ाई करते हैं आगे की प्रोसेस। अब कढ़ाई में डालते हैं तेल। आप इसकी जगह बटर भी डाल सकते हैं या सरसों का तेल डाल सकते हैं। अब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें डालते हैं जीरा आधी चम्मच और इसमें डालेंगे सरसों की बीज एक चम्मच। आप सरसों की बीज इसमें डाल दीजिए, इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है इसके तड़के का। अब डाल दिया ग्रेट किया हुआ अदरक। ये भुन जाए तो डालेंगे प्याज। अब प्याज को भूनेंगे, प्याज को ज़्यादा रेड नहीं करना है, बस सॉफ्ट होने तक ही करना है, ज़्यादा रेड नहीं करेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे शिमला मिर्च। प्याज थोड़ा सॉफ्ट हो गई थी तभी इसमें शिमला मिर्च को ऐड करना है। अब डाल दी इसमें हरी मिर्च। अब इसमें ऐड कर देंगे टमाटर। थोड़ा टमाटर को गलाएँगे, फिर इसमें डाल देंगे गाजर। गाजर को क्योंकि ग्रेट किया था तो उसमें पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, तो आपको गाजर बिल्कुल लास्ट में ही डालनी है। अब सारी सब्ज़ियाँ गल चुकी हैं, अब इसमें करेंगे नमक ऐड। आपको इसमें एक चम्मच स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देना है। अब इसमें डालेंगे आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर आधी चम्मच, एक चम्मच डाल दिया है सब्जी मसाला। आप इसकी जगह मैगी मसाला भी ऐड कर सकते हैं। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। आपको इसमें पानी बिल्कुल ऐड नहीं करना है, बस ऐसे ही मसाले को भूंज लेना है। मसाला भुन चुका है तो इसमें डाल देंगे सारे बॉल्स को। अब इसे अच्छे से मिक्स करना है। आपको इसे तीन से चार मिनट तक ऐसे ही लगातार भूनना है कि इसमें अच्छे से मसाला नमक ऐड हो जाए, क्योंकि चावल के आटे में नमक नहीं डाला था, आपको पहले नमक नहीं डालना है, आपको बाद में ही मसाले में नमक ऐड करना है। बस अब इसमें डालेंगे हरी धनिया। ये देखिए लग रहे हैं ना आपको बिल्कुल मैक्रोनी की तरह, खाने में बेहद ही टेस्टी लगती है। आप एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको ज़रूर पसंद आएंगे। इसमें डाल दिया हरी धनिया, अब इसे कर देंगे मिक्स। बस गैस को भी कर देंगे ऑफ। तो देखिए ना, इसे बनाने में ज़्यादा टाइम लगा ना ज़्यादा खर्चा हुआ, चावल के आटे से ही ये नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। आप एक कटोरी चावल मिक्सी में पीस लीजिए तो आपकी इतनी सारी मैक्रोनी बन जाएंगी। तो आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कर दीजिए। अगर आपने ये वाला नाश्ता एक बार घर में बना लिया तो बच्चे मांग मांग कर खाएंगे, बाहर का सब खाना ही भूल जाएंगे। तो आप ये देखिए पास से। और हाँ, वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए आपको हमारी वीडियो पसंद आई।